गुर्जर सम्राट पृथ्वीराज चौहान को लेकर जब से सहारनपुर और कैथल में गौरव यात्रा निकाली गई, तभी से ये मुद्दा गरमाया हुआ है। राजनीतिक माहौल भी इसे लेकर बहुत संवेदनशील है। जब से सहारनपुर और कैथल में इस यात्रा को सफलता मिली है, उसके बाद तो गुर्जर समाज में और भी जोश भर गया है और अब ये यात्रा राजस्थान में एंटर करने जा रही है। जी हाँ, सही सुना आपने। बताएंगे आपको सब कुछ, कब होगा, कहां होगा और कैसे होगा इस यात्रा का आगाज राजस्थान में। ये सब जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं चेतना शर्मा आपके साथ और आप देखना शुरू कर चुके हैं rajasthan samvad। सम्राट पृथ्वीराज चौहान एक बहुत ही संवेदनशील मुद्दा है। गुर्जर और राजपूत इन पर अपने वंशज होने का दावा करते हुए आए हैं और आपको तो याद होगा ही कि सहारनपुर में जब भी गौरव यात्रा निकाली गई गुर्जर समाज की तरफ से, तो किस तरह से राजपूत और गुर्जरों में तनातनी हो गई थी। तभी से ये मुद्दा राजनीतिक रूप से भी गरमाया हुआ है। गुर्जर सम्राट पृथ्वीराज चौहान की नगरी माने जाने वाले अजमेर में अब ये यात्रा 24 अगस्त को निकाली जा रही है और देश के कोने-कोने से गुर्जर समाज के लोग इस यात्रा में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने के लिए आएंगे। चलिए आपको सुनाते हैं kapil gujjar की अपील, क्या कहा उन्होंने गुर्जर समाज से, आप भी सुनिए इस वीडियो में।
राम राम जी भाइयों, जैसा कि आप सभी ने सहारनपुर और कैथल के अंदर गुर्जर सम्राट मिहिर भोज जी की यात्रा को सफल बनाया था, उसी तरह 24 अगस्त को गुर्जर सम्राट पृथ्वीराज चौहान जी की नगरी अजमेर राजस्थान में गुर्जर प्रतिहार सम्राट मिहिर भोज जी की गौरव यात्रा निकाली जा रही है। तो समस्त देश के कोने-कोने से गुर्जर समाज के लोग पहुंच रहे हैं और मैं भी पहुंच रहा हूं और आप भी ज्यादा से ज्यादा संख्या में पहुंचे और सहारनपुर और कैथल की तरह यात्रा को सफल बनाएं। जय श्री राम, राम राम।
तो देखा आपने किस तरह से उन्होंने अपील की। kapil gujjar, shaheen bagh फायरिंग कांड तो याद होगा आपको। kapil gujjar तभी से जाना पहचाना नाम है। उनका इस यात्रा से जुड़ना भी काफी रोचक है। पर अजमेर में इस यात्रा की शुरुआत राजस्थान में होना काफी गौर फरमाने लायक है, क्योंकि अजमेर पृथ्वीराज चौहान के पराक्रम और यश के कारण जाना जाता रहा है। इसीलिए अजमेर के सभी और आने जाने वाले प्रवेश मार्गों पर सम्राट पृथ्वीराज चौहान की ऐतिहासिक नगरी में आपका स्वागत है, हर जगह ऐसा लिखा हुआ है। आपने कभी गौर फरमाया हो तो देखिएगा। और समाज के सभी प्रतिनिधि पुरजोर कोशिश कर रहे हैं कि जिस तरीके से सहारनपुर और कैथल में इस यात्रा को विरोध के बावजूद इतनी सफलता मिली, उसी तरह से राजस्थान में भी इसको सफलता मिले और ज्यादा से ज्यादा गुर्जर इस यात्रा से जुड़कर इस यात्रा को सफल बनाएं।
अगर इसे हम राजनीतिक दृष्टि से भी देखें तो इस यात्रा के जरिए गुर्जर समाज सरकार के प्रति अपना शक्ति प्रदर्शन भी करके दिखाएगा, क्योंकि राजस्थान में गुर्जर वोट बैंक अपनी एक महत्वपूर्ण भूमिका रखता है। इसलिए सरकार की भी यही कोशिश होगी कि पहले से नाराज चल रहे इस तबके को और नाराज ना किया जाए, नहीं तो आगामी विधानसभा चुनाव में उन्हें इसके परिणाम जरूर भुगतने होंगे। तो ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि समाज के हर उस शख्स तक ये जानकारी पहुंच पाए और जिससे ये यात्रा सफल हो पाए। कैसी लगी वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, और इसी तरह के और वीडियोस के लिए देखना ना भूले rajasthan Samvad. नमस्कार। कौन देखता है अब टीवी? टीवी पर आपको कितनों ने देखा ये कैसे पता चलेगा? घर घर इंटरनेट पहुंचने के बाद अब सब कुछ है डिजिटल।
आपका वीडियो कितनों ने देखा ये हर पल आपको पता चलेगा, इसलिए डिजिटल मीडिया में बनाइए अपनी पहचान।
साढ़े चार करोड़ से ज़्यादा व्यूज़ और तीन लाख सत्ताईस हज़ार से ज़्यादा सब्सक्राइबर वाले राजस्थान के चैनल rajasthan Samvad पर करवाइए कवरेज।
ज्यादा जानकारी के लिए व्हाट्सएप करें seven double three double nine double zero five four nine पर।